नमस्ते भाइयों, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Moto G84 के टिप्स एंड ट्रिक्स और फीचर्स के बारे में बातें। Moto G84 के अंदर में स्टॉक android होने के बाद भी बहुत सारे फीचर्स आप लोगों को देखने को मिलता है। तो इस वीडियो में सारे फीचर्स को मैं आप लोगों को दिखा दूंगा। सारे फीचर्स जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूले। बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स के बारे में आज हम लोग बात करेंगे इसी वीडियो के अंदर में। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करके शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे पी ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होगा कि यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है कि नहीं। एक्चुअली ऑलवेज ऑन डिस्प्ले नहीं है, कुछ इस तरह का डिस्प्ले आप लोगों को देखने को मिलेगा जो आप लोग टैप करके देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोग टाइम दिखेगा और यहाँ पे नोटिफिकेशन टैप करके आप लोग नोटिफिकेशन वगैरह चेकआउट कर सकते हैं क्या नोटिफिकेशन आया है। साथ ही में यहाँ फिंगरप्रिंट सेंसर का एनिमेशन भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा बाय डिफॉल्ट, लेकिन ये चीज़ ऑफ रहता है, डिसेबल रहता है। इसको एनेबल करने के लिए आप लोग को यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर जाना पड़ेगा। सेटिंग्स के अंदर या फिर मोटो ऐप के अंदर जाना पड़ेगा। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आप लोग को यहाँ पे देखने को मिलेगा home screen and lock screen का ऑप्शन। इसके अंदर में जाने के बाद यहाँ पे लॉक स्क्रीन को अंदर जाना है आप लोगों को, नीचे की तरफ आना है, वो एक इधर डिस्प्ले का ऑप्शन है, इसको आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। इसको सिलेक्ट करने के बाद टैपिंग द डिस्प्ले या फिर मूविंग द फोन, इसको आप लोगों को एनेबल करना है। ये अगर डिसेबल रहेगा तो यहाँ पे टैप करने पे देख सकते हैं, यहाँ पे टैप करने पे वो जो डिस्प्ले आ रहा था वो नहीं आएगा। तो इस चीज़ को आप लोग एनेबल कर लीजिए। उसके बाद आप लोग स्क्रीन पे चाहे टैप करें तो आप लोगों को टाइम देखने को मिलेगा, या फिर अगर आप लोग फ़ोन टेबल पे पड़ा है तो आप फ़ोन को अगर फ़ोन को ऐसे सेक करते हैं तो उस केस में भी आप लोगों को डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। साथ ही में नोटिफिकेशंस कुछ है तो वो भी आप लोगों को दिखेगा। क्योंकि इस फोन में आप लोगों को इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है तो इसका एनिमेशंस भी आप लोग चेंज कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहे तो इसके एनिमेशंस को भी चेंज कर पाएंगे। इसके लिए भी आप लोग सेटिंग्स के अंदर जा सकते हैं या फिर यहाँ पे मोटो ऐप जो है फोन के अंदर उसके अंदर जा सकते हैं। उसके अंदर जाने के बाद आप लोग यहाँ पे मिलेगा पर्सनलाइज का ऑप्शन। पर्सनलाइज के अंदर जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे वॉलपेपर वगैरह, जो थीम है उसका कलर वगैरह सब कुछ चेंज कर सकते हैं आप लोग। थीम्स को भी चाहे तो आप लोग चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे दो तीन थीम प्री इंस्टॉल दिए गए, इनमें से आप लोग किसी भी थीम को चूज कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पे इसके अंदर में आप लोग देखने को मिलेगा फिंगरप्रिंट एनिमेशन का ऑप्शन, जिसके बारे में मैं बता रहा था। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट देख सकते हैं कुछ इस तरह का एनिमेशन दिख रहा है, लेकिन अगर चाहे तो इसको चेंज करके कुछ इस तरह का एनिमेशन भी बना सकते हैं। ये वाला मुझे थोड़ा कूल लग रहा है, चलिए इसको ट्राई करते हैं। देख सकते हैं काफ़ी कूल लग रहा है ना ये एनिमेशन। तो आप लोग चाहे तो इसको चेंज कर सकते हैं इस तरह से। और यहाँ पे देख सकते हैं पर्सनलाइज के अंदर में आप लोग वॉलपेपर्स वगैरह चेंज कर सकते हैं, यहाँ फोटोज़ वगैरह देख सकते हैं, या फिर स्टाइलाइज करना है तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। स्टाइलाइज करना है तो देख सकते हैं यहाँ पे स्टाइलाइज का मतलब एक वॉलपेपर आप लोगों को सिलेक्ट करना है और उसको आप लोग स्टाइलाइज कर सकते हैं। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस दिए गए, इन ऑप्शंस को सिलेक्ट करके आप लोग स्टाइलाइज करके फोटो को कुछ उस तरह से बना सकते हैं और यूनिक लुक दे सकते हैं। इसके बाद मैंने जैसे बताया आप लोग यहाँ पे थीम का कलर भी आप लोग चेंज कर सकते हैं। जैसे देख सकते हैं ये जो कलर्स है ये सब कलर्स यहाँ पे चेंज हो जाएगा। मैं अगर इसको चेंज करके यहाँ पे कुछ इस तरह से करके सेव करूँगा तो देख सकते हैं कलर्स जो है टोटली चेंज हो गया है। तो इस तरह से अगर आपको कलर भी चेंज करना है वो भी कर सकते हैं, आइकन का शेप चेंज करना है वो भी आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद है वैसा शेप रख सकते हैं। अभी फॉन्ट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे चार फॉन्ट्स आप लोगों को मिलता है फोन के अंदर।
इन फॉन्ट्स में से आप लोग किसी को भी चूज कर सकते हैं जो आपको पसंद आ रहा हो। डिस्प्ले साइज एंड टेक्स्ट को भी आप लोग छोटा बड़ा कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट जब मोटो का जो टेक्स्ट और डिस्प्ले साइज है वो थोड़ा छोटा आता है। डिस्प्ले साइज मतलब डिस्प्ले में जो ऐप्स का व्यू होता है वो छोटा होता है, तो उसको भी आप लोग चाहे तो बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं डिस्प्ले साइज को मैंने बड़ा कर दिया है। साथ ही मैं यहाँ पे फॉन्ट साइज को भी चाहूँ तो उसको भी इंक्रीज कर सकता हूँ। और देख सकते हैं यहाँ पे टेक्स्ट को बोल्ड करने का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा, तो बोल्ड टेक्स्ट भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। देख सकते हैं अभी जो चीज़ है सब कुछ देख सकते हैं थोड़ा बड़ा साइज का हो गया है। मैं अगर मेनू के अंदर जाऊँ तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आइकन्स जो है थोड़े बड़े हो गए हैं। साथ ही मैं सेटिंग्स के अंदर जाऊँगा तो वहाँ पे भी देखेंगे तो वहाँ पे भी सारे चीज़ें जो है थोड़े बड़े साइज का हो गया है, जो कि आप लोगों को देखने में ईजी रहेगा। यहाँ पे और भी दो ऑप्शन आप लोगों को मिलते हैं। लेआउट का ऑप्शन, यानी कि जो आइकन्स, कितने आइकन्स आप लोग होम पेज पे रखना चाहते हैं उसका जो लेआउट है बाय डिफॉल्ट फोर बाई सिक्स रहता है। अगर आप चाहे तो इसको कम कर सकते हैं, आइकन्स थोड़े बड़े हो जाएंगे, या फिर चाहे तो थोड़ा और बड़ा कर सकते हैं जिससे आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा आइकन्स यहाँ पे मूव कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे tap and tap and hold करने पे यहाँ प्रीव्यू दिखाता है कैसा लगेगा ये ओवरऑल। सपोज अगर आप लोग बड़ा कर देते हैं तो कैसा प्रीव्यू रहेगा वो भी आप लोग यहाँ पे से चेकआउट कर सकते हैं। साउंड्स का ऑप्शन है, यहाँ पे जाके आप लोग अपने रिंगटोन्स वगैरह चेंज कर सकते हैं। नोटिफिकेशंस के साउंड, अलार्म के साउंड, ये सब कुछ आप लोग यहाँ पे चेंज कर सकते हैं सिर्फ एक ही जगह के अंदर। डार्क मोड का भी यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे तीन ऑप्शन है डार्क मोड का। एक तो है लाइट मोड, डार्क मोड या फिर ट्रांजिशन। ट्रांजिशन को अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिक जो नाइट टाइम है तब जाके यहाँ पे डार्क मोड ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा, आपको मैनुअली बार बार करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। जो होम स्क्रीन है, होम स्क्रीन को भी आप लोग काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे ये जो क्लॉक का आइकन है इसको भी आप लोग कस्टमाइज कर सकते हैं। लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है, इसके बाद यहाँ पे एडिट पे जाना है और एडिट पे जाने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे क्लॉक स्टाइल को आप लोग चेंज कर सकते हैं, डिजिटल या एनालॉग। बैटरी स्टेटस को एनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप लोग इसको छोटे आइकन को जो है बड़ा करते हैं तो यहाँ पे जो आपका क्लॉक है उसका स्टाइल भी टोटली चेंज हो जाएगा। देख सकते हैं आइकन बड़े करने पे यहाँ पे क्लॉक का जो स्टाइल है टोटली चेंज हो गया है। फर्दर इसको भी चाहे तो फर्दर आप लोग एडिट कर सकते हैं, एडिट के अंदर जाके डिजिटल को एनालॉग भी कर सकते हैं और कुछ इस तरह का रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पे बहुत सारे विजेट्स भी आप लोग ऐड कर सकते हैं। लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करने पे स्क्रीन पे आप लोग विजेट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। विजेट्स के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे विजेट्स हैं, जिसके अंदर मोटो विजेट भी आप लोग देखने को मिलेगा। मोटो विजेट के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे कुछ डिफरेंट डिफरेंट क्लॉक स्टाइल्स भी है, इनको भी आप लोग अपने हिसाब से चॉइस करके सिलेक्ट कर सकते हैं। साथ ही में और भी बहुत सारे विजेट्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे जिनको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज टोटली कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ नए नए विजेट्स हैं, इसलिए मैंने आप लोगों को विजेट का बता दिया। तो भाई वो पहले के मोटो फोन्स के अंदर आप लोगों को ऐप लॉक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता था, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को ऐप लॉक भी देखने को मिल जाता है। ऐप लॉक को इनेबल करने के लिए आप लोग सेटिंग्स के अंदर जाना है। सेटिंग्स के अंदर आप लोग यहाँ पे मोटो सिक्योर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। मोटो सिक्योर के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे आप लोग चाहे तो अपने पासवर्ड डाल के कोई फोल्डर, फाइल्स, फोटोज, वीडियो वगैरह सब कुछ यहाँ पे लॉक कर सकते हैं। सिक्योर फोल्डर को यहाँ पे जाके फर्स्ट में मोटो सिक्योर के अंदर आप लोगों को सिक्योर फोल्डर को इनेबल करना है। सिक्योर फोल्डर के लिए फर्स्ट में आप लोगों को एक पैटर्न सेट करना है।
उसके बाद यहाँ पे आप लोग किसी भी चीज़ को सिक्योर फोल्डर के अंदर ऐड कर सकते हैं। देख सकते हैं दो ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे मूव कर सकते हैं आप लोग। मूव करेंगे तो जो जो फाइल है वो यहाँ पे डायरेक्टली मूव हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है, बाहर पे वो अभी नहीं दिखेगा। यहाँ पे अगर आप चाहे तो ऐप्स को भी ऐड कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ऐड ऐप्स का ऑप्शन है, किसी भी ऐप को आप लोग ऐड कर सकते हैं। हालांकि ये जो ऐप है इसको ऐड करने के बाद ये अंदर में तो आ गया है, लेकिन बाहर में भी आप लोगों को ये जो कैमरा ऐप है ये भी बाहर में भी दिखेगा। ये क्या हो गया, ये दूसरा एक वर्जन क्रिएट हो गया सेम ऐप का। तो यहाँ पे अंदर आने के बाद जो भी कैप्चर आप लोग यहाँ पे करेंगे वो चीज़ आप लोगों को बाहर में देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे जो भी आप लोग कैमरे में फ़ोटो वगैरह कैप्चर करेंगे वो जो फोटो है वो आप लोगों को बाहर में देखने को नहीं मिलेगा। देख सकते कैमरे के अंदर वो फोटो जो है अभी मैंने कैप्चर किया वो यहाँ पे नहीं दिख रहा है, क्योंकि वहाँ पे जो भी चीज़ आप लोग करेंगे वो सेपरेट रहेगा। यहाँ पे आप लोग चाहे तो दूसरा बहुत सारे ऐप्स भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसके अंदर में आप अपना दूसरा पेमेंट ऐप या फिर व्हाट्सएप, Facebook सब कुछ यहाँ पे ऐड करके रख सकते हैं। एक डुअल अकाउंट टाइप क्रिएट भी हो जाएगा, साथ ही में वो किसी को दिखेगा भी नहीं, सिर्फ आप ही को पता चलेगा कि यहाँ पे आप लोगों के पास दूसरा ऐप है जो आप किसी को शो नहीं करते हैं। तो ये पूरा आप लोग एक सिक्योर स्पेस बन जाता है जिसके अंदर में आप लोग फाइल्स, फोटोज, वीडियोस, यहाँ तक कि ऐप को भी रख पाएंगे। इसके अलावा मोटो सिक्योर के अंदर और भी बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलता है। फिशिंग डिटेक्शन का ऑप्शन है, फिशिंग डिटेक्शन को एनेबल कर देंगे तो कोई फिशिंग लिंक्स वगैरह आएगा तो उसके लिए आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ये फिशिंग जैसा लग रहा है, जैसे कि ऑनलाइन स्कैम वगैरह होता है या फिर जो फिशिंग अटैक्स होते हैं, हैकिंग वगैरह की, वो सब चीज़ अगर होता है तो आपको तुरंत पता चल जाएगा। यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलता है आप लोगों को पिन पैड स्क्रैम्बल का। पिन पैड स्क्रैम्बल को यूज करने के लिए आप लोगों को यहाँ पे जो है अभी पिन पैड स्क्रैम्बल क्या काम करेगा, हर बार जितनी बार मैं ओपन करने जाऊंगा तो देख सकते हैं ये नॉर्मल वाला दिख रहा है one two three four five six, normally जैसे अलाइन रहता है वैसे ही दिख रहा है। लेकिन जब अगर आप लोग यहाँ पे मोटो सिक्योर के अंदर इस पिन पैड स्क्रैम्बल को एनेबल कर देंगे तो ये जो नंबर है ये बार बार चेंज हो जाएगा। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे वन टू थ्री जो नंबर वाइज है वो सही जगह पे नहीं है, तो कोई भी अगर दूसरे दूर से कहीं पे देखता है कि आप कैसे कैसे टाइप कर रहा है तो वो कभी भी पता नहीं लगा पाएगा कि आपने कौन सा नंबर डायल किया है। तो ये एक तरह से और एक एडेड सिक्योरिटी फीचर यहाँ पे आप लोगों को मिल जाता है। मोटो फोन्स के अंदर मोटो जेस्चर का सपोर्ट आप लोगों को मिलता है, तो यहाँ पे भी आप लोगों को मोटो जेस्चर्स देखने को मिल जाएंगे। कुछ कुछ जेस्चर्स मैं आप लोगों को बता देता हूँ अभी, जैसे यहाँ पे ट्विस्ट करने पे कैमरा क्विकली ऑन हो जाता है, तो ये चीज़ बाय डिफॉल्ट एनेबल ही रहता है, या फिर चॉप चॉप करके जो फ्लैश लाइट है इसको आप लोग एनेबल कर सकते हैं। इस तरह के कुछ मोटो जेस्चर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। चलिए आगे और मोटो जेस्चर्स के बारे में जानते हैं। तो ये दो जेस्चर तो हो गया, और एक जेस्चर के बारे में आप लोग बताता हूँ। यहाँ पे तो यहाँ पे अपने फोन के बैक के अंदर अगर आप डबल टैप करते हैं तो सर्टेन फंक्शंस का आप लोग यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे डबल टैप पे रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आता है, तो इसको आप लोग सेटिंग्स में जाके इसको चेंज भी कर सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को मोटो ऐप के अंदर जाना है। यहाँ पे मेनू के अंदर मोटो ऐप मिलेगा, जिसके अंदर आप लोगों को मिलेगा क्विक लॉन्च का फीचर। क्विक लॉन्च को आपको फर्स्ट एनेबल करना है, उसके बाद सेटिंग्स के अंदर जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट में रिकॉर्डर है, तो रिकॉर्डर को चेंज करके आप लोग कुछ भी चीज़ कर सकते हैं। कोई भी ऐप ओपन आप लोग यहाँ पे जाके सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर ऐप है डबल टैप करने पर आपका ओपन हो जाएगा।
देख सकते हैं डबल टैप और क्रोम जो है ओपन हो गया। यहाँ पे साइड बार का ऑप्शन मिलता है आप लोगों को। साइड बार को अगर आप लोग एनेबल करते हैं तो इस तरह से साइड बार को आप लोग ला सकते हैं यहाँ पे। और इसके अंदर में देख सकते हैं बहुत सारे जो यूजफुल ऐप्स हैं इनको आप लोग रख सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग्स में जाके आप लोग इनका अरेंजमेंट जो है चेंज कर सकते हैं, किसी भी ऐप को ऊपर लेके जा सकते हैं या फिर नीचे लेके आ सकते हैं। क्विक कैप्चर जो मैंने आप लोगों को पहले दिखाया, ट्विस्ट टू ओपन कैमरा, उसके बाद फास्ट टॉर्च, चॉप चॉप करने में फास्ट टॉर्च ओपन हो जाता है। थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट है, इसको आप लोग चाहे तो इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को थ्री फिंगर्स ऐसे होल्ड करना है और होल्ड करने में यहाँ पे स्क्रीनशॉट बन के आ जाता है। और यहाँ पे लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी आप लोगों को मिलेगा। लॉन्ग स्क्रीनशॉट के लिए आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं और जो स्क्रीनशॉट है लंबा स्क्रीनशॉट आप लोग यहाँ पे क्रिएट कर पाएंगे। टू अनलॉक का फीचर दिया गया है। लिप टू अनलॉक को यूज़ करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को फेस अनलॉक को यूज़ करना पड़ेगा। तो जब भी आपका फ़ोन ऐसे रखा रहेगा, आप लोग फ़ोन को ऐसे उठाएंगे, एक तो फर्स्ट आपका फ़ोन वेक हो जाएगा, उसके बाद आपके फेस अनलॉक से चेक करके आपका फ़ोन को जो है अनलॉक कर देगा। तो बहुत ही इंस्टेंटेनियसली हो जाता है, तो इसको भी आप लोग चाहे तो एनेबल कर सकते हैं। Flip for do not disturb का ऑप्शन है, कॉल आता है, आप लोग फ़ोन को ऐसे उल्टा कर देंगे तो आपका फ़ोन जो है रिंग होना बंद हो जाएगा। पिकअप टू साइलेंस का ऑप्शन है, यानी कि जब भी फ़ोन आपका रिंग हो रहा है, आप फ़ोन को ऐसे उठाते हैं तो आपका फ़ोन जो है साइलेंट हो जाएगा थोड़ा सा। स्वाइप टू स्प्लिट्स का ऑप्शन है, तो स्प्लिट स्क्रीन में जाने के लिए आप लोगों को ऐसे स्वाइप करना है। सपोज मैं अगर कॉल डायलर के अंदर में हूँ और इस तरह से करूँगा तो देख सकते हैं यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन मोड में आ गया है और यहाँ पे दूसरे किसी भी ऐप को मैं ओपन कर सकता हूँ और इस तरह से किसी भी ऐप को छोटा बड़ा कर सकते हैं। हालांकि ये थोड़ा डिफिकल्ट प्रोसेस है, नॉर्मली भी आप लोग स्प्लिट स्क्रीन में जा सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को यहाँ पे रिसेंट मेनू में आना है, ऐप के आइकन को क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोगों को स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिस ऐप के अंदर स्प्लिट स्क्रीन सपोर्ट करता है। जैसे यहाँ पे क्लिक करूंगा तो देखते हैं यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन मिल रहा है। साथ ही में यहाँ पे और एक ऑप्शन मिलता है फ्री फॉर्म का। फ्री फॉर्म को करेंगे तो यहाँ पे ऊपर में स्क्रीन जो है आ जाता है और इस तरह से किसी भी ऐप के ऊपर आप लोग इसको फ्लोटिंग विंडो में चेकआउट कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पे सिर्फ एक ही ऐप सपोर्टेड है, मल्टीपल ऐप्स आप लोग इस तरह से ओपन नहीं कर पाएंगे। इसके बाद नीचे देखेंगे तो और भी बहुत सारे ऑप्शन है, जिसके अंदर में एक और फीचर मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ पे डिस्प्ले का फीचर। डिस्प्ले के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे अटेंटिव डिस्प्ले है। इसको अगर आप लोग एनेबल करते हैं तो जब तक आप फ़ोन की तरफ देखते रहेंगे आपका फ़ोन स्लीप मोड में नहीं जाएगा। जनरली लोगों का स्लीप टाइम जो है thirty seconds to one minute होता है, तो वो जो स्क्रीन है थर्टी सेकंड से वन मिनट के अंदर क्लोज हो जाता है। तो ये चीज़ अगर एनेबल रहेगा, आप लोग कोई भी चीज़ पढ़ रहे होंगे, कुछ भी कर रहे होंगे, तो यहाँ पे स्क्रीन जब तक आप लोग देखते रहेंगे आपका फ़ोन जो है स्लीप मोड में नहीं जाएगा। लॉक स्क्रीन का कुछ फीचर्स है, लॉक स्क्रीन के फीचर्स को देख लेते हैं। नोटिफिकेशन स्टाइल को आप चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। नोटिफिकेशन में देख सकते हैं कुछ इस तरह से स्टाइल चेंज हो रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से आ रहा है, या फिर बबल्स करके कर सकते हैं जो कुछ इस तरह से दिखेगा आप लोगों को। वेक द डिस्प्ले का ऑप्शन है जो मैंने आप लोगों को पहले ही दिखा दिया, टैपिंग द फोन और moving the phone. Put the display to sleep double tap करने पे इसको भी आप लोग इनेबल कर सकते हैं, तो डबल टैप करने पे आपका जो फ़ोन है वो स्लीप मोड में चला जाएगा। अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो बैटरी आइकन है उसके अंदर में आप लोगों को परसेंटेज नहीं दिख रहा है, इसको आप लोग इनेबल कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स के अंदर।
सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आप लोग यहाँ पे बैटरी का ऑप्शन मिलेगा। बैटरी के अंदर जाके देख सकते हैं यहाँ पे नीचे की तरफ देखने को मिलेगा बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन। इसको आप लोग को एनेबल करना है। एनेबल करेंगे तो देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज साइड के अंदर आ गया है। और भी ऑप्शन है, जैसे देख सकते हैं ओवर चार्ज प्रोटेक्शन है। इसको अगर आप लोग एनेबल करते हैं, नॉर्मली जो 80% चार्ज है वो जल्दी हो जाएगा, उसके बाद 80 टू 100% धीरे धीरे चार्ज होगा, ताकि आपके फ़ोन को जो है ओवर चार्ज से बचा पाए और आपके फ़ोन जो है लॉन्ग टर्म में बैटरी को ज़्यादा प्रिजर्व कर पाए। इसके अलावा यहाँ पर ऑप्टिमाइज चार्जिंग का ऑप्शन भी है। इसको अगर आप लोग एनेबल करेंगे तो ये आपके चार्जिंग पैटर्न को लर्न करता है। लर्न करने के बाद मान लीजिए आपने रात को फ़ोन में चार्ज में लगाया है तो रात को धीरे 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 चार्ज होगा और मॉर्निंग होते होते जल्दी चार्ज होकर आपका फ़ोन कंप्लीट चार्ज कर देगा, ताकि बैटरी के ऊपर ज़्यादा प्रेशर ना आए। अडेप्टिंग बैटरी का एक ऑप्शन है, इसको अगर आप लोग एनेबल रखते हैं तो आपके यूजेज को ये ट्रैक करता है और जिस तरह से आप लोग यूज़ करते हैं उसी तरह से बैटरी को जो है ऑप्टिमाइज करता है। इस फोन के डिस्प्ले के अंदर आप लोग को वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, तो इसको चेंज करने के लिए आप लोग को सेटिंग्स के अंदर जाना है, डिस्प्ले के अंदर आप लोग को जाने को मिलेगा। डिस्प्ले के अंदर रिफ्रेश रेट देख सकते हैं वन ट्वेंटी हर्ट्ज ऑटो पे है, ये ऑटोमेटिकली चेंज होता रहता है। तो आप लोग चाहे तो इसको फोर्सफुली सिक्सटी हर्ट्ज या वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे रख सकते हैं, जिससे आप लोगों को बेस्ट बैटरी लाइफ मिले या फिर बेस्ट स्मूथनेस वन ट्वेंटी हर्ट्ज से आप लोग ले सकते हैं। डिस्प्ले के अंदर एक और ऑप्शन है जो कि है कलर्स का। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे सैचुरेटेड कलर्स दिया जाता है, जिसकी मदद से जो स्क्रीन है ज़्यादा कलरफुल ज़्यादा वाइब्रेंट लगता है। लेकिन अगर आप लोग को नेचुरल कलर पसंद है तो देख सकते हैं नेचुरल कलर को सिलेक्ट करेंगे तो कलर्स जो है थोड़ा सा म्यूटेड सा बन जाता है। यहाँ पे यहाँ पे आप लोगों को स्क्रीन रिकॉर्ड का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो डिस्प्ले के अंदर आप लोगों को स्क्रीन रिकॉर्ड का ऑप्शन भी मिलता है। इसके अंदर में आप लोग रेजोल्यूशन वगैरह चेंज कर सकते हैं, कैसे आप लोग को रिकॉर्ड करना है। डायनामिक रखेंगे तो ऑटोमेटिक जो फ्रेम रेट जब इंक्रीज या डिक्रीज होगा उस तरफ से रिकॉर्ड होगा, या फिर sixty F P S thirty F P S में आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यहाँ पर सकते हैं टच पॉइंट को भी आप लोग इनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो रिकॉर्डिंग का जो सेटिंग्स है उसको आप लोग इनेबल कर सकते हैं, लेकिन स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू करने के लिए आप लोगों को नोटिफिकेशन के अंदर जाना है और वहाँ पे जाके आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। नोटिफिकेशन टॉगल्स के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्ट स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके ऑप्शन आ रहा है, तो इसको सिलेक्ट करके आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे चालू कर सकते हैं। इस फोन के अंदर आप लोगों को मोटोरोला का एक और अच्छा फीचर मिलता है जो कि है मोटो कनेक्ट। मोटो कनेक्ट की मदद से आप लोग किसी भी डिस्प्ले के साथ अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं और as a kind of PC आप लोग इसको यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेनू के अंदर मोटो कनेक्ट है। मोटो कनेक्ट के अंदर आप लोग देख सकते हैं वाईफाई की मदद से आप लोग यूएसबी केबल की मदद से जो डिस्प्ले है उसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं। सर्च करेंगे तो नियर बाय जो डिस्प्लेज है वो आप लोगों को दिखेगा और आप उसके ऊपर आप लोग फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों इस फ़ोन के अंदर एक और अच्छा यूजफुल ऐप मिलता है जो आप लोगों को जी फिफ्टी फोर के अंदर नहीं मिल रहा था, और वो है रेडी फॉर। यहाँ पे मेनू के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग को एक ऑप्शन मिलेगा रेडी फॉर करके। इसके अंदर में देख सकते हैं आप लोग अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के साथ पेयरिंग कर सकते हैं और उसके साथ में आप लोग ऐप स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, यानी कि जो भी आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं वो आप लोग लैपटॉप के बड़े स्क्रीन में देख सकते हैं। मोबाइल डेस्कटॉप को यूज़ करके आप लोग अपने जो स्क्रीन है उसके अंदर में आपका फ़ोन को एज ए डेस्कटॉप की तरह यूज़ कर सकते हैं। स्क्रीन शेयर आप लोग कर सकते हैं और अपना जो फ़ोन है, फ़ोन के जो बैक कैमरा है उसको एज ए वेब कैम आप लोग यूज़ कर सकते हैं अपने लैपटॉप के अंदर कनेक्ट करके। तो ये जो फीचर है आप लोगों को जनरली आईफोन्स के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे भी ये फीचर आप लोगों को मिल जाएगा। इसके अलावा फाइल ट्रांसफ़र आप लोग कर सकते हैं मोबाइल से लैपटॉप के अंदर, हॉटस्पॉट ले सकते हैं।
पीसी लॉक को इनेबल कर सकते हैं। अगर आप लोग अपने पीसी के पास है तो आपका फ़ोन और पीसी दोनों ही, जब भी दोनों एक दूसरे से दूर जाएंगे तो ऑटोमेटिक दोनों ही लॉक हो जाएगा। स्मार्ट क्लिप बोर्ड का ऑप्शन भी है, तो यहाँ पे अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेके कॉपी करते हैं या फिर कुछ भी चीज़ टाइप करके कॉपी करते हैं तो वो आप लोग ऑटोमेटिकली अपने डेस्कटॉप के अंदर या फिर मॉनिटर या फिर लैपटॉप के अंदर इजीली देख पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऐड डिवाइसेस के अंदर दो ऑप्शन है, एक तो है पीसी या फिर टैबलेट। आइदर आप लोग अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के साथ कनेक्ट कर सकते हैं या फिर टैबलेट के साथ कनेक्ट कर पाएंगे। यहाँ पे आप लोग स्कैन करके इस काम को जो है कर सकते हैं। और भाइयों यहाँ पे एक और फीचर आप लोग को देखने को मिलता है जो कि है फैमिली स्पेस मोटो का। मोटो सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आप लोग यहाँ पे फैमिली स्पेस मिलेगा। फैमिली स्पेस के अंदर जाने के बाद आप लोग यहाँ पे स्पेसेस क्रिएट कर सकते हैं। बेसिकली अलग अलग यूजर के लिए अलग अलग अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप लोग किसी भी पर्सन को ये फ़ोन दे रहे हैं यूज़ करने के लिए तो वहाँ पे आप लोग एक या दो ऐप्स ऐड करके जो उनको चाहिए होगा उनको ऐड करके आप लोग उस मेंबर के नाम से ऐड करके आप लोग यहाँ पे फैमिली स्पेस क्रिएट कर सकते हैं। स्टार्ट करने टाइम आप लोग टाइमर भी सेट कर सकते हैं कितने टाइम के लिए आपको देना है। तो सेट करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे स्पेस जो है क्रिएट हो गया है। यहाँ पे सकते हैं टाइमर ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। उस टाइम के बाद ऑटोमेटिक जो है फ़ोन लॉक हो जाएगा। लॉक हो जाने के बाद उसको अनलॉक करने के लिए पासवर्ड या पैटर्न देने की ज़रूरत पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो ऐप मैंने सेलेक्ट किया था तो दो ही ऐप है, बाकी कोई भी ऐप यहाँ पे शो नहीं कर रहा है क्योंकि बाकी सारे ऐप्स को मैंने डिसेबल करके रखा है इसी पर्टिकुलर यूज़र के लिए। इसको एग्जिट करने के लिए यहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं। फिंगरप्रिंट, पिन या पैटर्न आप लोग कुछ भी डाल सकते हैं। तो अगर आप लोग फ़ोन अपने किसी फैमिली मेम्बर को दे रहे हैं, किसी दोस्त को दे रहे हैं, किसी बच्चे को दे रहे हैं, तो आप लोग इस तरह का सेपरेट अकाउंट क्रिएट करके दे सकते हैं जिससे वो आपका पर्सनल फाइल्स, फोटोज़ को एक्सेस नहीं कर पाएगा। और दोस्तों इस फ़ोन के अंदर एक डायग्नोस्टिक फीचर भी दिया गया है जिसकी मदद से आपका फ़ोन का हेल्थ, फ़ोन में कोई प्रॉब्लम है कि नहीं, फ़ोन का वारंटी स्टेटस सब कुछ चेक कर पाएंगे और वो भी एक ऐप की मदद से। यहाँ पे आप लोगों को मेनू के अंदर ही एक डिवाइस हेल्प करके ऐप मिल जाता है। इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं अपना जो स्टोरेज है, कितना स्टोरेज खाली है वो भी दिखाएगा आप लोगों को। इसके साथ आप लोग यहाँ पे वारंटी स्टेटस चेक कर सकते हैं, इन वारंटी है या फिर आउट ऑफ वारंटी है वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही में डिवाइस डायग्नोस्टिक के अंदर आप लोग हार्डवेयर टेस्ट कर सकते हैं, अपने फ़ोन का कोई भी हार्डवेयर प्रॉब्लम है कि नहीं वो भी आप लोग यहाँ पे टेस्ट कर सकते हैं। और इसकी मदद से आप लोग अपने फ़ोन का कोई भी प्रॉब्लम है वो चेकआउट यहाँ पे कर पाएंगे। और भाई वो कॉल रिकॉर्डिंग का बहुत सारे लोग पूछते हैं, लेकिन यहाँ पे गूगल डायलर है तो कोई भी कॉल रिकॉर्ड आप लोग करेंगे तो कॉल रिकॉर्डिंग के अंदर सुनाई देगा this call is now being recorded. तो कॉल रिकॉर्डिंग का आप लोग इसमें चिंता ही मत कीजिए। और भाई इसके अंदर में कैमरे के रिगार्डिंग कोई भी टिप्स मैंने नहीं बताया कि कोई कैमरा फीचर्स या टिप्स उसका अलग से वीडियो आएगा, उस वीडियो को भी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। और भाई इसी के साथ खत्म हो जाता है हमारा Moto G84 के टिप्स एंड ट्रिक्स और इसके फीचर्स। मुझे उम्मीद है जो फीचर्स और टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने आप लोगों को बताया आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो लाइक करना और साथ में शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।